Radiant Equipment Company की एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है यह Radiant Equipment Company का 6 तंशम्ता का सीड पोर्शसंग प्लाथ जो की यहों पर 6 तंशम्ता के साथ आता है यह है R.E.C. Company का नवेडियर जो की इंडेंट सेलेंडर को फीडिंग के लिए दिया गया है इंडेंट सिलेंडर आपके जीरे में से लकड़ी, ढंटल, मूच वाला माल को अलग करने के लिए उपयोग में लाया जाता है यह है इंडेंट सिलेंडर से निकला हुआ आउटपुट जिसके अंदर आपको किसी परकार की लकड़ी ढंटल देखने को नहीं मिलती इंडेंडर से निकला हुआ रिजेक्शन जिसके अंदर आपको बड़ी अशुदियां लकड़ी ढंटल देखने को मिलेगा यह है पेट कवर एलिवेटर जो की प्री किलिनर को फ्रीडिंग के लिए दिया गया है जिसकी शमता 10 तन परतिघंटा होती है यह है आरेशी कंपनी का प्री किलिनर मॉडल जिसका नाम SPC-ATS है जिसकी यह उपर शमता 8 तन परतिघंटा आती है यह है प्री क्लिनर की टॉप स्क्रीन से निकला हुआ रिजेक्शन जिसके अंदर आपको बड़ी अशुदिया देखने को मिलती है यह है मशीन से निकला हुआ एर रिमोबल जिसके अंदर आपको हलकी बारी गंदगिया देखने को मिलती है जिसके अंदर आपको बारी चीरा भी निकल जाता है यह है मशीन की बॉटम जाली से निकला हुआ रेजेक्शन जिसके अंदर आपको बारीक चूरा देखने को मिलेगा अगली रेजेक्शन आपको प्रेक्लीनर की मिडर स्क्रीन से निकली हुई देखने को मिलेगी यह है प्रेक्लीनर से निकला हुआ फाइनल आउटपुट अगली मशीन आरेसी कंपनी का सीड ग्रेडर मोडल जिसका पूरा नाम SG60 है जिसकी यहों पर समता 6 टन परती घंटा आती है यह है सीड ग्रेडर की टॉप स्क्रीन से निकला हुआ रेजेक्शन जिसके अंदर आपको बड़ी अशुदियां ही देखने को मिलेंगी यह है टॉप स्क्रीन का रेजेक्शन यह है सीड ग्रेडर की हावर से निकली हुई गंदगी जिसके अंदर आपको बारीक चूरा बारीक लकडी देखने को मिलेगी आगले रेजेक्शन सीड ग्रेडर से बॉटम स्क्रीन से निकली हुई है जिसके अंदर आपको हलका बारीक टोटा फोटा धाना देखने को मिलता है ये है सीट गेडर से निकला हुआ फाइनल अड़ पुट अगली मसीन आरिसी कंपनी की ग्रेविटी स्पेटर जिसकी समता 6 तन परती गंटा यहोँ पर आती है जिसका पूरा नाम ग्रेविटी स्पेटर 7 फैन 6 तन होता है ये है आपके अलके और भारी अनाज डानों को अलग करने के रूप में प्रियोग में लाया जाता है ये है मशीन से निकला हुआ रेजेक्शन जिसके अंदर आपको बारीक टोटा फोटा और अन्यपरकार की बारीक उशुदिया देखने को मिलती है ये है मशीन से निकला हुआ मिडलिंग माल जिसमें के अंदर आपको अच्छा और बढ़िया माल दोनों ही देखने को मिलता है जिसको आप तुबारा से मशीन में डालके क्लिनिंग का प्रिसेस ले सकते हैं ये है मशीन से निकला हुआ एक एवन माल जो की बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है जिसका हर दाना एक समान देखने को मिलेगा ये है मशीन प्राइब हलके और भारी माल को अलग करने के रूप में प्रियोग में लाए जाती है जो की आपके माल को ग्रेड बनाने के रूप में काम आती है इसी परकार की अन्य वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं और हमें चैनल को फोलो और वीडियो को लाइक कर सकते हैं धन्यवाद कर दो कर दो कर सकते हैं